Welcome to Humanities Honour Hai. Please like, share and subscribe. Welcome back everybody. आज हम इंडिया के सभी पोर्ट्स को डिस्कस करेंगे और मैप पे लोकेट करेंगे। फर्स्ट पोर्ट है कांडला पोर्ट। देखो इसके नाम की स्पेलिंग में कांड आ रहा है, मतलब किसी के साथ कुछ तो कांड हुआ है। इंडिया का ये स्टेट डायनासोर के हेड की तरह लगता है। इस डायनासोर ने कुछ ऐसी चीज खा ली जिससे इस डायनासोर का ऊपर वाला टीथ टूट गया, मतलब इस डायनासोर के टीथ के साथ कांड हो गया। तो ऐसे आप याद रखोगे यहाँ पर है कांडला पोर्ट। नेक्स्ट पोर्ट आता है मुंबई पोर्ट। देखो इस ट्रिक में एक बच्चा है जो अपनी मम मतलब मम्मी को बाय बोलकर दूसरे स्टेट में पढ़ने जा रहा है। हम दूसरे स्टेट में कब जाते हैं पढ़ने के लिए? जब हम बड़े हो जाते हैं, मतलब बिग हो जाते हैं। तो इस तरह से आप याद रखोगे कि इंडिया का बिगेस्ट पोर्ट है मुंबई। बिग से याद रखना कि वो बच्चा बड़ा हो गया और इसीलिए वो अपनी मम को बाय बोलकर दूसरे स्टेट में पढ़ने जा रहा है। महाराष्ट्र में यहाँ पर ये ज़मीन टूटी हुई है, बस इसी टूटी हुई ज़मीन के ऊपर आपको मुंबई पोर्ट लोकेट करना है। तो ये रहा मैप पे Mumbai port. Mumbai port India का बिगेस्ट पोर्ट है, मतलब यहाँ पे बहुत सारी शिप्स आती होंगी और बहुत ज्यादा ट्रैफिक हो जाता होगा। मुंबई में ट्रैफिक को रिड्यूस करने के लिए कांडला पोर्ट को कंस्ट्रक्ट किया गया था। अब नेक्स्ट पोर्ट आता है मार्मागांव। इस गांव को ध्यान से देखो, अगर इसमें हम ए और ओ की पोजीशन चेंज कर देंगे तो ये बन जाएगा गोवा, और इससे आपको याद रहेगा कि मार्मागांव पोर्ट है गोवा में। तो यहाँ गोवा में हम मर्मागांव को लोकेट कर देंगे। अब याद करो, वो लड़का जो दूसरे स्टेट में पढ़ने गया था वो अपने घर पे आके कहता है मार माँ, मतलब मम्मी मुझे मारो। तो मम्मी पूछती है कि मैं तुम्हें क्यों मारूं, तो वो कहता है कि मैं बहुत बड़ा जुआरी बन गया हूं। तो इससे आपको याद रहेगा कि जुआरी एस्चुरी के पास मार्मागांव पोर्ट लोकेटेड है। 1961 में मार्मागांव पोर्ट की रीमॉडलिंग करी गई। देखो पहले 19 लिखो और फिर इसे रोटेट कर दो तो हमारे पास आ जाएगा 61, और इस तरह से आपको ये डेट लर्न हो जाएगी। इंडिया का नेक्स्ट पोर्ट है मैंगलोर पोर्ट। मैंगलोर से याद रखना बैंगलोर, और जिस स्टेट की कैपिटल बैंगलोर है उसी स्टेट में मैंगलोर पोर्ट है। हम सब जानते हैं कर्नाटका की कैपिटल है बैंगलोर, इसीलिए कर्नाटका में मैंगलोर पोर्ट मिलेगा। मैंगलोर पोर्ट को कर्नाटका में बिल्कुल नीचे बॉर्डर के पास लोकेट करना है। अब नेक्स्ट पोर्ट आता है कोची पोर्ट। कोची पोर्ट को क्वीन ऑफ अरेबियन सी कहा जाता है। इसे तुम ऐसे याद कर लेना कि कोची पोर्ट पे एक कोच रहता है जो क्वींस की रिस्पेक्ट करता है। केरला में यहाँ पर एक लेक है, बस इस लेक के ऊपर वाले पार्ट पे हमें कोची पोर्ट को लोकेट करना है। नेक्स्ट पोर्ट आता है चेन्नई पोर्ट। चेन्नई पोर्ट को 1859 में बनाया गया था, मतलब 1857 वाली रिवोल्ट के दो साल बाद। चेन्नई पोर्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है। आर्टिफिशियल मतलब ऐसी चीज जो ह्यूमंस ने बनाई है। ये वाला स्टेट ह्यूमन के फेस की तरह लगता है, तो इससे तुम्हें याद रहेगा कि चेन्नई एक आर्टिफिशियल पोर्ट है। तमिलनाडु के ऊपर की साइड है चेन्नई और नीचे की साइड है टूटीकोरिन पोर्ट। ये टूटीकोरिन पोर्ट इंडिया का सदर्न मोस्ट पोर्ट है। इसे ऐसे याद कर लेना, टूटीकोरिन में टूट आ रहा है, मतलब जब इस पोर्ट का दिल टूट गया तब ये पूरी दुनिया से अलग होकर इंडिया के साउथ में सिचुएटेड हो गया। टूटीकोरिन पोर्ट को चेन्नई का ट्रैफिक रिड्यूस करने के लिए बनाया था। नेक्स्ट पोर्ट आता है विशाखापट्टनम पोर्ट। इसकी ट्रिक है कि एक विष कन्या को खाना पसंद है। एक बार ये इंडिया के इस लैंड को खा जाती है और फिर अपना मुंह लॉक कर देती है। तो हम कह सकते हैं इस विष कन्या ने अपने माउथ में लैंड को लॉक कर दिया। इससे आपको याद रहेगा कि विशाखापट्टनम लैंड लॉक्ड पोर्ट है। देखो इंडिया का ये पोर्शन ऐसे होना चाहिए था स्ट्रेट, लेकिन ये स्ट्रेट नहीं है। इस पोर्शन को देख के ऐसे लगता है जैसे यहाँ के लैंड को विष कन्या ने खा लिया हो। बस इस खाए हुए पोर्शन के जस्ट ऊपर विशाखापट्टनम पोर्ट है। अब नेक्स्ट पोर्ट आता है पैराद्वीप। पैराद्वीप पोर्ट इंडिया का डीपेस्ट पोर्ट है। ये द्वीप और डीप दोनों सेम सेम लगते हैं। देखो दोनों में पहले डी, फिर बीच में दो लेटर्स हैं और लास्ट में पी आ रहा है। तो ऐसे याद कर लेना पैराद्वीप डीपेस्ट पोर्ट है। इस स्टेट का ये पोर्शन बाकी के पोर्शन के कंपैरिजन में बाहर निकला हुआ है, तो आपको इसी बाहर निकले हुए पोर्शन पे पैराद्वीप लोकेट करके आना है। इंडिया का नेक्स्ट पोर्ट आता है कोलकाता पोर्ट। इस कोलकाता पोर्ट को नेपाल और भूटान International Trade करने के लिए यूज करते हैं। कोलकाता पोर्ट का ट्रैफिक रिड्यूस करने के लिए हल्दिया पोर्ट को कंस्ट्रक्ट किया गया। जहां आपको ये मैप पे चोंच सी दिख रही है ना, यहीं पे है हल्दिया पोर्ट। तो यहाँ पर आप हल्दिया पोर्ट को लोकेट करके आ जाना। तो ये रहा इस चैप्टर का पूरा map work, इसे आप एक बार रिवाइज कर लो। हम सब जानते हैं कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को ज्वाइन करता है।
इस चैप्टर में बस यही तीन डेट्स दी गई हैं। 1857 के दो साल बाद बना था चेन्नई पोर्ट, मतलब 1859 में। फिर 1961 में मार्मा गांव की रीमॉडलिंग हुई थी और 1973 में एनर्जी क्राइसिस आया था। देखो एनर्जी के ई को अगर आप पलट दोगे तो वो थ्री बन जाएगा। तो ऐसे आप याद कर लेना कि 1973 में एनर्जी क्राइसिस हुआ था। चलो तो ये चैप्टर होता है ख़त्म। अब हम मिलेंगे एक न्यू चैप्टर में, तब तक के लिए keep studying, keep working hard. Tata, bye bye.